हाय ऑल मैं दो दिन से छत पर नहीं आ रही थी क्योंकि बहुत तेज़ बारिश हो रही थी और आज जैसे ही मैं छत पर आई तो मुझे इतना बड़ा सरप्राइज़ मिला है कि मैं क्या बताऊँ। मेरी लाइफ का इतना बड़ा सरप्राइज़ मैंने कभी नहीं सोचा था।
मेरे लिए ये एकदम कम्प्लीटली डिफरेंट एक्सपीरियंस रहा है। आ, तीन महीने पहले मैंने dragon fruit की जो फ्लावरिंग है उसका वीडियो शेयर किया था। हार्वेस्टिंग के रील्स मैंने काफ़ी सारे शेयर किए हैं इंस्टाग्राम पे भी। तो अभी पंद्रह दिन पहले मैंने सोचा कि प्लांट ने काफ़ी fruit दिए हैं, तीन महीने से कंटिन्यू फ्लावरिंग हो रही है तो इसको शायद फ्लावरिंग बंद हो गई है क्योंकि उस वक्त बिल्कुल भी फ्लावर नहीं थे। तो मैंने सोचा इनकी मैं कटिंग कर देती हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों ने ऑलरेडी मुझसे कटिंग मांगी हुई थी, इसीलिए मैंने पंद्रह दिन पहले पूरे प्लांट को हार्ड प्रून कर दिया और सारी कटिंग्स को मैंने एक थोड़ी वेल ड्रेन्ड एक सॉइल मिक्सचर बनाया, उसमें सारी कटिंग्स लगा दी, कुछ मैंने दे दी, पाँच छः कटिंग्स मैंने अपने पास रखी कि इनमें अच्छी रूटिंग आ जाएगी। तो जिन लोगों को गार्डनिंग जान पहचान वालों में उतनी नहीं आती है तो उनको रूटेड वाली कटिंग दूंगी तो उनको इजी रहेगा और कोई इन्फेक्शन होने का ख़तरा नहीं रहेगा। आप कह सकते हैं गार्डनिंग में जो टर्म होता है ट्रिमिंग प्रूनिंग कितना इम्पॉर्टेंट होता है। कटिंग करने से कभी भी डरना नहीं चाहिए। मैंने जब देखा था बिल्कुल भी कलियाँ नहीं है तो मैंने एकदम से जो है कुछ नहीं सोचा और हमेशा गिविंग का जो नेचर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैंने पूरे प्लांट को प्रून किया कि जिनको जिनको कटिंग्स चाहिए उनको दे दूँगी कटिंग्स। लेकिन जैसे ही मैंने कटिंग किया उसके बाद प्लांट में इतनी ज़्यादा ग्रोथ आई है, आप देख सकते हैं। जितना ज़्यादा आपका गिविंग एंड शेयरिंग नेचर होगा उतना ज़्यादा गार्डनिंग आपको रिटर्न करेगा, हैंड्स प्रूफ्ड। एक एक ब्रांच में चार चार पाँच पाँच कलियाँ बनी हैं। अगर आप देखेंगे ध्यान से तो जस्ट ये जो है अभी स्टार्ट हुआ है रेड डॉट आना, और यही जो होता है यहाँ से कली बनेगी, फिर उसके बाद पूरा जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा। बट ये जो पोर्शन होता है जहाँ पर ये क्लियरली आप रेड डॉट देख सकते हैं, ये सबसे एक्साइटिंग पार्ट होता है dragon fruit की जो fruitng जब जब कलियाँ बनना शुरू होती है उसका सबसे एक्साइटिंग पार्ट ही यही होता है। ये रेड डॉट इतनी खुशी देता है, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। हर ब्रांच में अगर आप देखेंगे तो रेड डॉट जो देख रहे हैं, चार चार रेड डॉट है, मतलब चार कलियों का जो स्पॉट है वो स्टार्ट हुआ है। बट हम दो से ज़्यादा एक ब्रांच में नहीं लेंगे क्योंकि हम कंटेनर गार्डनिंग करते हैं और प्लांट इतनी एनर्जी नहीं दे पाता है फ्रूट्स को, तो या तो वो खुद ही ड्रॉप हो जाते हैं, नहीं होते हैं तो fruit को हेल्दी रखने के लिए अगर चार fruit एक साथ में हो रहा है तो कलियों को ड्रॉप कर दें आप, क्योंकि जितने fruit कम होंगे ब्रांचेस में उनका उतना ही साइज़ भी बड़ा होगा और जो fruit है वो हेल्दी होगा, क्योंकि बहुत लिमिटेड न्यूट्रिशन हम दे पा रहे हैं प्लांट को। और कंटेनर में ग्रो करके भी अगर आपको 25 से 30 dragon fruit मिलते हैं तो मेरे को लगता है इससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। उससे भी सरप्राइजिंग चीज़ मैं दिखाऊं, जो मैंने कटिंग लगाई थी यहाँ तक कि उसमें भी एक कली बनना स्टार्ट हुई है। ये कली रहेगी नहीं मुझे पता है, बट फिर भी मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि कितने दिन तक जो है कटिंग के बाद भी ये वर्किंग में रहता है। आपको इंस्टेंट कटिंग को ना भी लगाएं, मैंने इसकी कटिंग को कट करके चार पाँच दिन के लिए छोड़ दिया था, उसके बाद मैंने इसको लगाया था। स्टिल ये अंदर से जो प्रोसेस है इसका कली आने का वो चल रहा था। तो ये प्लांट जो है, ये प्लांट बहुत हार्डी है। अगर आपको किसी को देना है तो आप ऐसे ही कटिंग करके उसको ड्राई करके उसको भेज दो, बाई पोस्ट भी भेज दो, तो वो काफ़ी दिन तक जो है प्लांट सर्वाइव करता है। ये प्लांट बहुत हार्डी है और ईजिली फंगस नहीं लगता है। ये 200 लीटर का वाटर का ड्रम है जिसमें मैंने तीन कटिंग लगाई थी। और जब भी आप dragon fruit लगाए तो आपको मेक श्योर करना है कि आप उसको एक अच्छा सपोर्ट सिस्टम दें, ताकि स्टार्टिंग से ही जो आपका प्लांट है थोड़ा वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में ग्रो हो। और बार बार इसमें काम करना पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कांटे हैं। जिस दिन आपको dragon fruit का कल्टीवेशन करना है या खाद देनी है उस दिन तो पूरे हाथ जो हैं ऐसा लगता है हज़ारों इंजेक्शन हाथ में लग रहे हैं, इतना ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम होता है काम करने में। तो dragon fruit को बहुत ज़्यादा हम काम नहीं कर सकते इसके साथ। तो स्टार्टिंग में ही आपको ट्रेलिस वगैरह सब लगा देंगे तो बाद में फिर हम कटिंग प्रूनिंग जो है ऊपर ऊपर का काम वो कर सकते हैं। इसकी अगर आपने मिट्टी बहुत गीली गीली बनाई है जिसमें पानी ठहरता है बहुत ज़्यादा, तो इसमें फंगल इन्फेक्शन होने का बहुत डर है। तो आपको ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा वेल ड्रेन इसकी सॉइल रखें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। हैप्पी खेती, बाय।